सब्सक्राइब करते हैं आप सब्सक्राइब करने से बाले सबसे पहले वीडियो को सेयर कर दिए अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइकन प्रेश कर लें जिससे हमाई लिटेस्ट आने माले वीडियो आपको मिल दिरे सबसे पहले तो इस्टार्ट करते हैं आगी क्लास को देखते हैं पॉर्शन नमबर 24 पॉर्शन नमबर 24 आपका है एक पंद्रे दिनों की आउसत आय रुपया सतर है पहले पान दिनों की आय का आउसत रुपया साथ है और अंतिम नौ दिनों की आय का आउसत रुपया असी है इसकी छटे दिन की आय क्या है या आपको ग्याद करना है तो ध्यान से इस कोश्चन को समझेगा इस कोश्चन में आपको दे रखा है कि एक ए 15 दिनों का जो आय का आउसत है वह रुपया सत्तर है और पहले 5 दिनों का जो आय का आउसत साथ है और अंतिम 9 दिनों के आय का आउसत आपका असी दे रखा है आपको छठे दिन की आय गया करना है तो ज्यान से समझेगा यहाँ पर पंद्रे दिनों का उस्त दे रखा है सत्तर तो मैं यह लिए आप से पूछू कि पंद्रे दिनों के आये का योग क्या होगा तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं पंद्रे दिनों के आये का योग तो पंद्रे दिनों के आये का योग क्या होगा तो यहाँ से आप पहले 5 दिनों के आयका योग निकल सकते हैं, तो निकाल लेते हैं, पहले पांच पहले पांच दिनों के आयका योग तो पहले पांच दिनों के आयका योग क्या होगा आउसत पुड़े संक्या तो पहले पांच दिनों के आयका आउसत दे रखा आपका साथ और दिनों की संगे आपकी है पांच, यानि कि आपका हो जाएगा 300, यानि कि पहले 5 दिनों के आए का योग आपका हो जाएगा 300, अब यहां से अंतिम 9 दिनों के आए का आए का योग भी निका सकते हैं, तो यहां से निकाल देते हैं, अंतिम 9 दिनों के आए का योग, तो अं आउसत गुड़े दिनों की संख्या तो अंतिम नौ दिनों का आउसत इसका है असी और दिनों की संख्या आपका है नौ तो नौ अठी कितना हो जाएगा 72 यहां तक आपको फिलिया रहे अब यहां पर देखिएगा यहां पर पहले पान दिन का आउसत तीन सो निकला और अंति तेज्चे दिनों का वस्त आपका है एक हज्जार पचास और यहां पर पहले पांच दिनों का वस्त आपका 300 है और अन्तिम को जोड़ेंगे तो आपका 14 दिन का आएगा पहले का पंदरे दिनों का आएगा योग में से यह आपका चौदर दिनों के आएगा योग में से यह आपका चौदर दिनों के आएगा योग में से तो हमको पता चलेगा यह आपका पंदरे दिनों के आएगा योग में से मैं चौदर दिनों के आएगा योग गटाँगा तो हमको ठेवे जिन्द का आएक है उसका 30 रुपया है यही उसका एंसर हो जाएगा इस तरीके से इस कोश्चन का जो एंसर होगा वह आपका आपसर नंबर 30 ही हो जाएगा अधर के कोश्चन नंबर 25 कोश्चन नंबर 25 का है 500 कामगारों की आउसत मजदूरी रुपया 200 थी बात में पता चला कि दो कामगारों की मजदूरी करम सब रुपया 80 और रुपया 220 की जगह रुपया 180 और 20 पड़ ले गई तो सही आउसत मजदूरी कितनी है या आपको ज्याद करना है तो ध्यान से इस क को समझेगा बहुत ही इंपार्टेंट कोश्चन है देखिएगा सबसे पहले बलाया है कि 500 कामगारों की आउसत मजदूरी जो है और आपका है रुपया 200 फिर आगे को लागया है कि दो कामगारों की मजदूरी करम सब 80 और 220 थी यानि कि इन 500 कामगारों में से दो कामगार ऐ बाए मिश्टेक इसको 180 और 220 फिर लिया गया है यानि कि इनको मिलना चाहिए 80 और 220 फिर जब कि इनको दिया गया गया गर्ती से 180 और 20 फिर तो आप से पुछा जा रहा है कि सहीं मजदूरी इनकी क्या है तो द्यान से समझेगा यदि मैं आप से पूछूं कि 500 कामगारों की कामगारों की मजदूरी का योग, मजदूरी का योग कैसे निकालेंगे, आउसत बुड़े संख्याओं की संख्या, तो आउसत दिना पर आपका है 200, और मजदूरों के संख्याओं की संख्या है 500, तो 500 का 200 में बुड़ा करेंगे, तो चार जीरो तो लगेगा यह आपका, के यहां तक आपको किलियर हैं मैंने 500 कामगारों की मजबूरी का योग निकाला है वह आपका इकाई दाई सेकड़ आजार तसजाल लाग एक अलाग रुपया आया फिर बोला गया है कि दो कामगारों की जो मजबूरी थी वह 80 और 220 रुपया थी लेकिन कि Mish-steaks से यह आपका 160 और 20 लिया गया तो दिखिए गाए हकाल नीकी 200 रुपया लिया जया तो इन दोनों में आप देखेंगे कि मज़दूरों को, इन दोनों मज़दूरों के मजदूरी जो है, 100 उ॥ाया प्लूप्या दिया रही है, तोì आपका इतना है जब 117 और 20 इन दोर कमकारों के लिए गया तो जो आँ regen aya आया यो तोल often the hour I आपका एक अनार को मिला और और देंगे तो सही मज़़ूरी पता चाहिए तो यहां पर आपका 00010 005 और यह सही मज़भूरी है यह आपका मिष्टेग वाला है क्योंकि यहां पर 100 उर्पे कम मिला है 100 उर्पे कम मिला तो 100 उर्पे जब जोड़ेंगे तो यह आपकी सही मज़दूरी है 500 कामगारों की अब ऑसत निकाल रहा है कितने कामगार है 500 500 का डिवाइड कर दिजिए 0000 यहीं सही मज़दूरी है इस तरहीके से इस कोश्चन का जो अंसर होगा आपसर नमबर 20 हो जाएगा अब देखते हैं कोश्चन नमबर 26 आपका है एक सब्ता के पहले 3 दिनों का आउसत तापमान 27 डिगरी सेल्सियस तथा अगले 3 दिनों का 29 डिगरी है यदि पूरे सब्ता का आउसत 28 दमनों 25 डिगरी तो सब्ता के अंतिम दिन का तापमान बताईए सब्ता के अंतिन दिन का तापमान आपको बताना है, तो ज्यांते समझेगा, सब्ता के पहले तीन दिनों का उसत तापमान 27 डिगरी है, यह किवल डिगरी है, और सब्ता के अगले तीन दिनों का उसत तापमान 29 डिगरी है, और पूरे सब्ता का जो उसत तापमान है, वो आप आपका 28.5 देगरी है। यदि मैं आपसे पूछूं कि पहले तीन दिनों के तापमान का योग क्या होगा। तो पहले तीन दिनों का तापमान का योग यानि कि Monday, Tuesday और Wednesday दे यानि मंडे ट्यूज़े विद नयस्टे सोम वार मंगलवर और अव्दवार के अवसत् पुड़े संख्याओं के संख्या तो ऑसत दे रखा है 27 और कितने दीन तो यानि कि जो दीनों के संख्या होगी हो आपका है तीन तो 27-80 कि पहले यहां पर सब्ता के अगले तीन दिन आएगई इस फ्राइडें आएगा फिर उसके बाद सतर दे आएगा तो मैं पूछूँ कि अगले तीन दिनों के तापमान का योग कितना होगा तो ओसर पुड़े संख्याओं की संख्या तो इनका जो ओसर दे रखा है 29 और संख्याओं की संख्या कितनी है एक दो और तीन यानि 29 दिया करेंगे तो 87 डिगरी आयोगा आपने पहले के तीन दिन का निकाल लिया और अगरा तीन दिन निकाल लिया तापमान का योग यहाँ पर पूरे सब्ता का ओसर तापमान का योग क्या होगा आउसत गुड़े संख्याओं की संख्या तो आउसत आपका है 28 दस मुलब पांच और पूरे सब्तान में दिनों की संख्या कितनी होती है साथ तो साथ से मल्टिप्लाई कर लिए तो साथ पचे 35 को 5 हासिल बचे 3, साथ पचे 56 और 3 कितना होगा 69 को 9, 5 फासिल बचेगा फिर साथ दुना 14 और 5, 19 यानि की पूरे सब्ता के तापमान का योग एक सो लिन्यानमे दसलों पांच है आपसे पूछा जा रहा है कि अंतिम दिन का तापमान बताईए तो देखिएगा पहले तिन दिन और अगले तिन दिन दिया है यानि कि आपको मंडे, Tuesday, Wednesday पिर आपका Thursday फिर आपका Friday फिर आपका Saturday इसका तापमान दिया है तो किसका तापमान नहीं दिया है आपको केवल और क्योड संडे का तापमान नहीं दिया है तो यहां पर Sunday लिखिएगा अभी इन साथ हो दिन आ रहे है Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और Sunday आपको देखिएगा इन तीनों का योग भी पता है कितना है एक क्यासी है और इन तीनों का भी योग आपको पता है कितना है इन दोनों को चोड़कर घड़ा देंगे तो माइनस का देते हैं इसको आप साल करेंगे तो 31.5 डिगरी आएगा यानि कि जो अंती में दिन सलने का ताम्मान है 31.5 डिगरी है यही आपका एंसर हो जाएगा इस तरीके से आपका आपसर नमबर डीस हो जाएगा अब देते हैं कोशन नमबर 27 कोशन नमबर 27 आपका है सोमवार से बुद्धवार तक के ताम्मान का मद 17 डिगरी तथा मंगावार से गुरुवार के ताम्मान का मद 34 डिगरी है यही गुरुवार का ताम्मान सोमवार के ताम्मान का 4 बटे 5 हो तो गुरुवार का ताम्मान कितना हे या आपको इया द्यान से कुर्शन को समझेगा सो से कहले बोला है कि सो मुआ और से गुद्धवार तक के ताव मांदire जो वह आपका सैटी डिएगरी जो आपका मांद्य होता है वही आपका अवसत होता है यानि हम मांदure को तक कि ताबमान का मास सहती देगे तो यह जिए मैं बूछूं कि सो मुछूं कि सो मुआर से गुरू सो मुआर से आपका गुद्दवार तक के ताबमान का योग कितना होगा तो क्या करेंगे और दिनों की संखें कर देंगी मुजू पर दे राख़ा हैं तो निकालते हैं सो मुआर से बुद्दवार तक की ताबमान का योग क्या निकालते हैं तो केसे निकालेगे तो मांत यहां पर दे रख्था है 37 डिगरी और गुड़े संख्याओं की संख्या कितीनी एक दो तीन तो तीन से मर्दी प्लाई कर देजिए तो तीन सते के इस तीन तीन दिर का नोग जो ग्यार है यानि कि सोमवार से वो दवार तक के तापमान का योग निकाल लेगे तो मंगलवार यानि टूजडे वेदिनेज डे और थर्षडे इनका जो तापमान का माजदे रखाया चोती दिगरी अब मैं निकालता हूँ मंगलवार, बुद्धवार और ब्यस्पतिवार के तापमान का उसत तो यहाँ पर जो उसत दे रखाया है चोती दिगरी और गिनों किसन के कि दिनेए एक दो और तीन तो तीन से मटिपलाई कर देगे तो तीन चोग बार है तीन तीन का नोग और एक दस यानि कि आपने सोम मंगलवार से बुद्धवार तक का तापमान का योग निकाला 111 निक दि और मंगलवार से गुरुवार तक के तापमान का योग निकाला आपने 102 निक दि फिर पोस्चन में आप से बोला गया है कि गुरुवार का तापमान यानि जो थरसडे का तापमान है गुरुवार का तापमान, सो मुआर के तापमान का चार बट्टे पांच, यानि मंडे के तापमान का चार बट्टे पांच है, तो आपको ग्याद करना है कि गुरुवार का तापमान कितना है, तो यहां से देखिएगा, यदि मैं थरसडे, यानि गुरुवार और सो मुआर के वी जनुपात पर निगा तो कितना आएगा चार बटे पांथ कुछ नहीं हुआ जो मंडे था बटे में चला आया तो थरसड़े बटे मंडे बराबर चार बटे पांथ यहां से आप देखिएगा मंडे ट्यूजडे विजनेजडे का एक सो इग्या रहा है तो यदि मैं इसको मालू समिकर न आपको मिलेगा मंडे और माइनस का थरसड़े बराबर क्या मिलेगा 111 में से 102 बटाएंगे तो 9 यानि कि सो मुआर के ताबमान और गुरुवार के ताबमान की बीच का जुक अंतर आया हुआ आपका 9 निगरी है और यहां पर अनुपात में देखेंगे यहां पर आप कि ऽन wären रुपात का अंतर है सो मुआर और गुरुवार के कितने का अंतर है एक अनुपात यहां पर देखेगार जो एक अनुपात का अंतर है और श्लिवार के बात्र कर दो है और यहां से देखेगा है और पहकोμily श्मादिया there कर दिया थेक तो यहां से आपके किसोग माँर और पार्त कर अंतर है ओ आपका क्योज ? यहां पर THIS का है और यहां पर दिगेगे तो उनके की आंतर 9 डूझ केन यह दो यह इस अनुपात है और 9 डीगणी बराबर हैísimon 2 डी x केन बराबर है या यह अरकेसं सकते हैं जो ओर है तो आपको चार अनुपात का मान बताना है तो चार गुड़े का नौ कर लीजिए यानि कि छती डिग्री हो जाएगा यानि कि जो गुरु वार का ताब मान होगा छती डिग्री देखिए मैं यक्स इसलिए लगाया जिससे आपको समझ यह नहीं तो वैसे लिए आपकर सकते है समझेगा जहां से यहां पर यदि मैं अनुपात में बात करूं तो सो मुवार और गुरुवार के मीच एक अनुपात का अंतर है और दिग्री में देखे कि सो मुवार और गुरुवार के मीच कितने डिग्री का अंतर है तो नौ डिग्री यानि कि एक अनुपात का मान नौ प१िए पड़ाँके और आपको गुरुवार का निकालना एक कुर्ण नमबर 28 नमबर 28 आपका है 거는 9 जन्वरी से 16 जन्वरी तक दूनों दिन सभी रोज का आोसत्ता मान 38-26 ते था 10-17 जनवरी तक 49-22 था यदि 9 जनवरी को ताभ मान 34-24 जनवरी था तो 17 जनवरी का ताभ मान क्या था यह आपको याद करना है तो ध्यान से कुर्शन को समझिएगा बुला है 9 जनवरी से 16 जनवरी तक 2-9 दिन सरीज यानि कि 9 जनवरी से 16 जनवरी तो 9 आपका वज़े आएगा फिर 10 हो जाएगा 11, 12, 13, 14, 15, 16 9 जनवरी से 16 जनवरी दोनों तिन सहीत का मतलम 9 जनवरी मिलेना है और 16 जनवरी भी लेना है बुला है आउसत्ता मान अन्ती दस्मलों छेडी गरी यदि मैं आप से पूछूं कि 9 जनवरी से 16 जनवरी की तापमान का योग क्या होगा तो आप कहेंगे आउसत गुड़े दिनों के सहं क्या तो आउसत तो देराखा है आपका आपका 38 दस्मलों छेडी तो 38 आप देखेंगे ये दिनों के सहं क्या एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ तो इसमें आठ से मल्टिप्लाई करेंगे तो आपको 9 जनवरी से 16 जनवरी के बीच के तापमान का योग पता चल जाएगा तो मल्टिप्लाई कर लेते हैं छे, आठ, चकार, तालीस को आठ, बचे, चार, आठ, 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 तिरिक, चोग, छे, तीस यानि कि 308 जनवरी से 16 जनवरी के बीच तापमान का योग आगया फिर आगे बोलाया 10 से 17 जनवरी का तापमान भी आपको दे रखा है 29 जनवरी था तो 10 से 17 यानि 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 यदि मैं आप से पूछूं कि 10 जनवरी से 17 जनवरी के बीच का तापमान का योग क्या होगा तो आप कहेंगे औस बुड़े दिनों की संख्या तो 10 से 17 जनवरी सिक्कर का तापमान का औस दे रखा है 39.2 तो 39.2 बुड़े दिनों की संख्या जेक लिए तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, तो आठ से 17 जनवरी के बीच तापमान का योग 313 दस्मलों छे आ गया फिर बोला गया है 9 जनवरी को तापमान 34 दस्मलों छे डिगरी है यानि कि जो 9 जनवरी का तापमान दे रखा है 34 दस्मलों छे डिगरी आपको निकालना है 17 जनवरी का तापमान तो यदि मैं प्यारे दोस्तों इसको मैं मानूर समिकरण 1 और इसको मैं मानूर समिकरण 2 अब क्या करते हैं समिकरण 1 वद 2 को गटाते हैं तो जानत से समझेगा समिकरण 1 वद 2 को गटा लेते हैं तो 1 में से 2 गटाते हैं तो माइनस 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 माइन तो मिल क्या रखा है यहां से आपको मिलना है 9 जनवरी का दिन और यहां से आपको मिलना माइनस का 17 जनवरी का दिन अब इनको भी गटा दिजे तो 308 दस्मलो 8 में से आपको गटा देना है 313 दस्मलो 6 तो देखिएगा यह पहलू आएगी माइनस में माइनस में पहलू यह इसलिए आएगी क्योंकि जो समिक यह आपका नीचे वाली पहलू जाते है तो सबको माइनस कर रहे हैं तो यह भी माइनस होगा यानि कि माइनस का 308 दस्मलो 6 में से आपको 308 दस्मलो का 8 घटाना है ध्यान से समझेगा मैं समिक्रण 1 में 40 माइनस होगा अभी माइनस और माइनस माहले बहूम जाते है तोー तो 16 में से 8 जाएगा आपका 8 बचेगा फिर यहां कितना बचा यहां पर 0 बचा जिरो जाएगा जीरो यानि कि जो मैं समिक्राड एक हो समिक्राड दो को बचाया तो आमको 9 जनौरी और 17 जनौरी के बीच के ताबमान का अंतर बें गया माइनस का चार दस्मलों 8 बचेगर यहां तक आपको समझने आ रहा होगा वैने क्या किया समिक्राड एक से दो को किवर घटाया है तो हमारा यहां से नो जन्वरी और नीचे से माइनस का 17 मिला और ये वाली बहर रूरी आती थी तो माइनस वाली मीज प्लस वाली बता है तो 4 दुनो 8 दिग्री आया वह ही माइनस का पुर्ष्यन में आपके दिया गया है कि 9 जभरी का तावमां 34.6 डीगरी है तो 9 जभरी का तावमां 34.6 डीगरी माइनस का 17 जभरी है ठीक, बराबर आप को जाएगा यहां से आप 17 जन्वरी का तामान निकालेंगे तो क्या होगा यह माइनस का 17 उधर ले जाएगा तो आपका शौनतीश दस्मलों छे डिग्री आपका तो है लेकिन यह आपका राइड साइड में माइनस है जब लेक्ट साइड में आएगा तो यह आपका प्लस का 4.8 डिग्री इसी को जोड़ दीजिए तो आठ से चौद्य को चार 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 आठ एक नौ हो जाएगा और तीर हो आपका आपसर नंबर डी सही हो जाएगा प्यारे दोस्तों मैंने इस कोश्चन को बिल्कुल आसान वासा में सब्दाने का प्रयास किया है फिर यह आपको कहीं भी डाउट होगा तो आप उसे कमेंटर बास में कमेंटर के जरूर बताइएगा अब देखते हैं कोश्चन नं ठरूटर का त Irish है कितने etho करव हैं यह आपको व्यार करना है तो सबसे बढ़ी प्यारे दोस्तों कोशन में आपको दे रखा है ति कि 45 चातरों के प्रापता को का और तो आप से पूछा जा रहा है कि कितने चात्र अनुत्रिड हैं कितने चात्र अनुत्रिड हैं मैंने माल लिया कि यक्स चात्र अनुत्रिड हैं अब टोटल के 45 चात्र हैं जिसमें से यक्स चात्र अनुत्रिड हैं तो हम पूछे कि उत्रिड चात्र कितने होंगे 45 माइनस का यक्स मैंने माल लिया कि आनुत्रिड चात्र अनुत्रिड कितने होंगे 45 में से आप यक्स अगड़ा आएंगे तब ही पता चलेगा अब ज्यान से समझेगा यदि मैं आप से पूछू कि टोटल के 45 चात्रों के प्राप्टांकों का उसर्थ चाली दिया है यदि मै यहां से आप निकाल सकते हैं 45 में कि छात्रों के प्राप्टांकों का यो प्राप्टांकों का यो असरे निकालेंगे और सब्सक्राइब देरखा याप का 40 और छात्रों की संक्या आपका 45 एक जीरों लगेगा 4, 25, 0, 4, 16, 18 यानि कि 45 छात्रों के प्राप्तांकों का योगा आपका या 18 संब और यानि मैं पूछू कि उत्तरिड छात्रों का योग, तो उत्तरिड छात्रों के प्राप्तांकों का योग, तो उत्तरिड छात्रों के प्राप्तांकों का योग, तो उत्तरिड छात्रों के प्राप्तांको याँ से लिखेंगे प्राप्तांकों का रुख क्या होग और आउसद पुड़े अनुत्रिर चातरों की जां गैनिक है यानि कि उत्रिर चातरों के प्राप्तांगों का योगा आपका बावन और ब्रेकेट पे पहेंटालिस मैंनस एकस है और अनुत्रिड़ का आपका 16 गुड़े का यह से है यानि कि जो उत्रिड़ छात्रों के प्राप्तांकों का योग है और अनुत्रिड़ छात्रों के प्राप्तांकों का योग है उसका योग 1800 के बराबर होना चाहिए क्योंकि टूटल बच्चों के प्राप्तांकों का योग 1800 यहां पर उत्तिर्ड माइनस का यह प्लस का, और इसी और आपका 60X इन दोनो का यह तो गुड़ा कर लेते हैं 45 का बावन में 45 का बावन में तो दो पच्चे दस दूचो काथे नौ क्रास होगा तो यहांपर 0, 9, 5, 4, 3, 4, 3, 140 नो बावन में 45 का बठां करूंधे तो 52 का एक्स में बुड़ा करेंगे तो 52 एक्स हो जाएगा अब प्लस का 16 एक्स बराबर आप काओ जाएगा 1800 अब देखिएगा 2340 इदर है इस 1800 को मैं इदर लाओंगा तो माइनस मोझा जाएगा यानि कि आप काओ जाएगा 2340 माइनस का 18 अब देखिएगा यहां पर ऐसे ही रहते हैं माइनस का 52 मेंसे 16 गटाएगे तो 12 मेंसे 6 जाएगा च्यार मेंस एक जाएगा तो यहां से आपकर 36 एक्स बराबर क्या हो जाएगा इन दों को गटा देगे तो 0 मेंसे 0 जाएगा पांच आप देखिएगा सबसे पहले दोसे आठ अठारा सब्सक्राइब निकाल लिया पंदर आप से पूछा जा रहा है कि आधृतिर छातर किसे ने हैं तो आपने अनुत्तिर छातरों को कितना माना यक्स यानि कि अनुत्तिर छातरों की संग्या कितनी आ गई पंदर है यही आपका एंसर हो जाएगा इस तरीके से आपका आपसर नमबर यह सही हो जाएगा यानि कि उत्तिर चातरों की संगया कितनी होगी तो उत्तिर चातरों की संगया कितनी होगी 45 और यक्स कमान 15 यानि की 20 यानि कि उत्तिर चातरों की संगया आपका 30 होगा आपसे question में पुछा गया था कि आज तिर चातरों की संगया तो वो आपका 15 होगा यही आपका answer होगा अधिते question number 30 Question number 30 आपका है एक कच्छा में जिन 52 चातरों ने परिच्छा दी उनके औसत प्राप्तां 85 है यदि उच्छतम 5 परिच्छार्थियों के प्राप्तांकों पर विचार न किया जाए तो आउसेश चातरों के आउसत प्राप्तांक दो कम हो जाते हैं यदि प्रतम 5 उच्छतम प्राप्तांकों वारे चातरों में से किसी के अंक 80 से कम नहीं है तता 5 उच्चतम अंक वाली प्राप्त करने वारे परतेग छात्र के सु अस्वस्ट पुडांग है तो उच्चतम प्राप्तांग वाले छात्र के अधित्तम संभाव अंक है क्योंकि आपके यूपी पाली टेक्निक एंट्रेंस एजाम 2012 में पुछा गया कुछन है सबसे पहले कुछन में क्या पुछा गया है और कौन-कौन सी चीजे दी गई है इसके बारे में समझेगा सबसे पहले बुछा गया है कि 52 चातरों ने परिच्छा गी जिसका औसल प्राप्ता 85 है फिर आगे बुला गया है कि यदि जो सबसे खाये पाने वाले पांच परिच्छार्थी है उनको यदि कंपेर ना किया जाए यदि उनको गरना ना किया जाए पांच चात्र ऐसे हैं जो उच्छतम नमबर पाते हैं यदि उनको नो गिना जाए तो जो आपका आउसर पचासी है वो घटकर तिरासी हो जाता है तो बोला है कि इन पांचों में से कौन ऐसा और उसमें कंडिशन भी है कि जो पांच उच्छतम अंक पाने वाले हैं वो असी से कम नहीं कोई पाता है यानि कि जो हायेश नमबर प्राप्त करने वाले हैं 80 से कोई कम नहीं पाता है तो बोला है कि सबसे अधिक अंक जो इस्टुडेंट पाएगा हुआ कितना पाएगा तो यदि मैं आप से पूछू कि 52 ने परिछा दिदिशका आउसत प्राप्तांग 85 है तो 52 चाथरों के प्राप्तांग का योगारारा है आउसत पूड़े चाथरों कि संख्या तो आउसत आपका दे रखा है 85 और अगर्चासी और चाथरों कि संख्याए आपका है बावन तो मर्टिप्राइग कर लेजिए यहां से आपका जीए ऊसाथ बारे को दो एक तीन एक चार और चार यानि कि बावन छात्रों के प्रात्कों का यूगा पा गया चवाली सो बीस उरुपया। फिर बोला है कि यदि उच्चातम 5 करिछात्यों ने प्रात्कों पर विजार नाँ किया जाय है। यानि कि इन 52 छात्रों में से जो अधिकतम उनक पाते हैं 5 छात्र उनको गरणा ना किया जाए तो 52 में से 5 गरणा नहीं करेंगे तो बचेंगे आपके पात 47 बचेंगे आपके 47 गरणा ना किया जाए है तो सेज्ल सट्रों किसम साउं से यानि 256 यानि 3088 होजाता है तो यकिस goose तो आप करेंगे 47 गुड़े का तीरासी तो तीन सब्सक्राइब और दो चौज है आठ सब्सक्राइब बचे पांच आर्ट यहां से आपका एक यानि कि 47 चात्रों के प्रासांगों का योगा अपने निकाल लिया 491 फिर कोशन में कंडीशन दे रखा है कि पांच उच्चतम प्राप्तांगों वाले चात्रों में से किसी के अंक 80 से कम नहीं है यानि कि जो अधित्तम अंक पाने वाले 5 चात्र है उसमें से किसी का भी अंक 80 से कम नहीं है तो मैंने माल लिया यह 5 चात्र एक दूसरा चात्र यह तीसरा है और यह चौथा है यह पचवा है इन जो highest नमबर पाने वाले हैं किसे का अभी नमबर 80 से कम नहीं है तो मैंने माल लिया पहला 80 पाया होगा दूसरा एक 80 पाया होगा किसरा 82 पाया होगा और चौथा आपकर 84 पाया होगा यहां तक आपको किरियर है और देखिएगा यहां पर 52 चातरों के प्राभ्तानकों का योग है यदि मैं पांच पापर जो अधिता बांवागों के प्राभ्तांकों का गढ़ादों तो तो चबवारी सो बीस में से आप पने सो घड़ाहंगे तो कितना होगा 10 में से 1 ज़ने 7 ज़ने गजेरू जाएगा एक फिर 44 में से आपáriaàngी पांच आख वह नो यानि कि जो अधित्व अंक पाने वाले 56 है उनका जो यो वह कितना है पांपान 700 टी तो मैंने माल लिया 5,7,1,2,3,4,5,7,8 जो अधित्तवन इसमें condition दे रखा है कि 80 के उपर पाते हैं इनको चोलनी जिए पदे 4,2,6,1,7,7,8,8,6,8,3,4,3,2,8,4,6,8,8,4,3,8,4,2 अब प्लस का यह सब बरावर आपका उगाउयगा 5,9 तो यह सब आपको शब पर सबसे आपकोаки चाड़ु TWO, गसे आपका पर शोम धर 75, àel9,aste 25, be ael9 गया तो नौ मिलेगा और यहां में से चार में से तीन घट आएंगे एक यानि कि जो हाइश नंबर पारियों वाला इस्टुडेंट है उसको 192 नंबर मिल सकता है इस तरीके से इस कोश्चन का जो एंसर होगा वह आपका आपसा नंबर डी सही होगा यहां पर कहीं पर एक एंग का म मिश्टेक है 1882 इसको 83 लेना पड़ेगा पाला एक असी पाया दूसरा 1882 यह तो यहां पर आप जोड़ेंगे तो तीन दो पांच एक शे लिए आएगा तो यहां से आप भटा लेजिएगा पांसा उन्नी में से 326 आ बटाएंगी तो आपको 193 नंबर मिलेगा यानि कि हाइ यह नंबर पाने वाला जो इस्टूडेंट है उसको 193 नंबर मिलेगा इस तरीके से आपका आपसर नंबर डी सही हो जाएगा अब देखते हैं कोशन नंबर 31 कोशन नंबर 31 आपका है पांच क्रमित विसम संख्याओं का आउसत 15 है तो पहली और अंतिव संख्या के योगफ नंच क्रमित विसम संख्याओं क्या होती हैं तो देखिएगा कभी विसम संख्याओं को मानना होता है तो आप ऐसे मालिए तू यक्स धनवन फिर दूसरा विसम संख्या क्या होगा तू यक्स प्लस का 3 तीसरा विसम संख्या क्या होगा तू यक्स प्लस का 5 और चौता क्या मैं डाइगा तो स्ऴश्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श् continuar उस्ट मन재 सिंध यहा ऊंडंग सब्सक्रेर क्टभां होग पुड़े पांदनेक यानि की इग्यारे आएगा यानि कि आपको इस तरीके से मानना है कि यह विसंसंख्या ही आए तो इसी वज़ा से ऐसा माना जाता है विसंसंख्या ओके यह बात आपको किलियर समझ में आ रही होगी तो बोला है कि पांच क्रमी की विसंसंख्याओं का आउसत पंदर है तो मैं आप से पुछूं कि पांच क्रमी विसंसंख्याओं का योग क्या होगा तो आप कैसे निकालेंगे आउसत बुड़े संख्याओं की संख्या तो पांच क्रमी की विसंसंख्याओं का योग निकालते यूग निकाला है ना दूसरा आपका ओड़ाइगा और चौथा आपका प्लसका से एक दो प्रसका नहीं इनका योग निकामा है तो ऐसल गुले संख्याओं की संख्याओं तो आवसल आपका 15 है आपका 65 हो जाएगा यानि कि 5 क्रेमी की विशम संख्याओं का योग आपका है 75 से कहात freakin पर आपका है दुसरा बांच यहां परका था दिसरा यह आंने चलिद में प्اسकना नौप कि पस्टी सो जा कर or तो हां से 10 एक्स का माँना परावर 50 होगा, 0 जिरो से 0 कहीं सिल यानि एक्स आपको मिलेगा 5 एक्स की बेरुगा आपको मिल गया 5 आपसे कोश्चन में पूछा गया है कि पहली और अंतिन संख्या के योगखल का 5 गुणा तो पहली संख्या का क्या है 2 एक्स प्लस 1 और अंतिन संख्या आपका क्या हू expos नाइब दौन तोम के योग का पांच ओना है कि है तो बड़े पांच थन का नो नियाolis और अंतिल शंक्या का पांच गुना पारी संख्या एक हाट एक अंचिन संख्या उन्निस इनके योग का पांच गुना कर दिए तो 19 और 11 गुड़ेंगे तो 30 गुड़ें का 5 कर लिए यानि कि 150 आजाएगा यही आपका एंसर हो जाएगा इस तरीके से आपका आपसर नमबर A सही हो जाएगा अधरते हैं कोशन नमबर 32 कोशन नमबर 32 आपका है अनुज, सतीष, मोनू, दिनेश वर राकेश पांच भाईयों की आई में प्रमसर दो दो वर्स का अंतर है यदि इनकी आउसत आई 23 वर्स गो तो राकेश वर दिनेश की पांच वर्स बाद की आई वा योगफल क्या होगा यह आप तो व्याद करना है तो सबसे पाले बोला है कि पांच भाईयों है जिनका आउसत दे रखा है आपको 23 जिनमें दो दो वर्स का अंतर है तो पांच भाई कोंपांस यह है एक आपका है अनुज, दूसरा आपका है 37 कि मोनू, दिनेश वर राकेश है इनके आई में दो थो वर्सका अंतर है जो पांच भाई है अनुज, 37, मोनू, दिनेश वर राकेशे है ऑगीर एक सांतर है तो यहां के आपका एक्स स्फ्लस्फ हो अब आपका दिनेश का अ होगा और यहां आपका होगा एक्स प्लस एक क्योंकि पोश्चन में बोला ली गया है इनके आई के बीच का अंतर दो दो वर्स का है तो सब के बीच का अंतर मैंने दो दो वर्स कर दिया फिर बोला है कि आउसक आपका है तेई तो इनके आई का योग निकाल लेते हैं तो एक्स प्ल आवसत बक्रोव कि संक्या। आपको दें रखगा है देशार संक्यां को पांच के 618 ऑफ यानि की इन पाँचों भाईयों के आहीं का योग आपका होला गया The system and d अब कि पांच एक्सका मांन अपका आ गया 15 के बरावर ते यहां से 5 एक्सका बावां के मितना आगए थि ए我就 ओनीस बार में जायेगा यह य्क्सका मांन जुगायेगा 21 इत्त का मानस आगए 19 ुश्टन में आपसे पूछा गया है कि राकेश वर दिनेश की पांच वर्स बाद की आई तो सबसे पहले राकेश वर दिनेश की बरतमान आई दिका लिए तो यह आपका है दिनेश और यह आपका है राकेश यक्स कमान 19 रखेंगे तो दिनेश वर राकेश कमान आई कमान आ जाएगा तो यहां पर रखेंगे 19 प्लस का अच्छ है तो यह आपका अगर 23 वर्ष का दिनेश है और यहां पर आपके अच्छ का मांच 19 रखेंगे तो यहां सब्सक्राइब लेकिन आपको यह नहीं बताना है कि ढॉलाएं कि दोनों में पांच में जोड़ेते हैं तो कांसा शाल इसमें जोड़े के इन दोनों के यूब कर दिए तो इतना होगा बांसट वर्स यानि कि दिनेश वर्नाकेस का पांच वर्स बाद आज का यूब बांसट वर्स होगा अब देख सकते हैं कि इन दोनों के आज के बीच का अंतर भी-दो वर्स है तो किलियर आपको समझ में आ गया होगा इस कोश्चन का सालूसन अब देख इस तरीके से आपका आपसर नमबर 20 ही हो जाएगा अब देख कोश्चन नमबर 33 जो इस चेप्टर का लाश्ट कोश्चन है ध्यान से समझेगा बहुत ही इंपार्टेंट कोश्चन है क्यों थी यह अगने इंटेंस एक्जाम 2012 में पुश्चन है तो ज्यान से समझेगा एक आदमी की बरतमान आयुव का उसकी पतनी की आई के प्रति अनुपात पांच अनुपाते चार है जब आदमी 35 वर्स का था तो उसकी पतनी की या है उन दोनों की आयुव के आउसत मान से पांच वर् तो ध्यान से कुश्चन को समझेगा बोला है कि एक आदमी की बरतमान आयुका उसकी पतनी की आयुव के प्रति अनुपात 5 अनुपाते 4 है यानि कि जो आपका आदमी है और जो पतनी है इनके बीच का अनुपात जो दे रखा है 5 अनुपाते 4 तो मैं माल लेता हूं कि आदमी और पतनी के बीच जो i का अनुपात है वो आपका 5x अनुपाते 4x के रूप में है फिर बुरा है कि जब आदमी 35 वर्ष का था तो आपको पता नहीं है कि आदमी कब 35 वर्ष का तो मैं माल लेता हूं माना कि Y वर्ष का था तो आदमी का कितना रेषी हो है ऐघाय वाई गळावर 25 होना चाहिए क्योंकि फोर्षम के बोला है कि जब आद्मी 35 वर्ष घातों. तो पांच वर्स पहले आप और अब निकाल लेए यानि पत्नी का निकाल लेए तो चार एक्स माइनस का वाई हो जाएगा पिर क्वोश्चन में आप से बोला गया है कि उसकी पत्नी की आई जो है उन दोनों के आई के आउसत माँद से पांच वर्स कम है जानि कि जो इसकी पत्नी है इसका जो आई है इन दोनों के आई के आउसत माँद से पांच वर्स कम है तो इन दोनों के आई के योग को दो से इवायट करेंगे और पांच वर्स कम है तो सबसे पहले आउसत निकालेंगे तो इन दोनों को जोड़ कर, कितने लोग है, दो सोरी वायिक पर दिए, आपका वह रज़ा आएगा, 5X माइनस को अई, प्लस का 4X माइनस को आई, बट्टे का कितना है गहा दो, क्योंकि दो यह रही बात की जा रही है, कितना कम है, 5 वर्ज कम है, अब यहाँ पर पत्ते नही मांच माइनस कवाई और दखेगा यहां पर माइनस कवाई और देखिएगा यहां पर माइनस कवाई नहीं तो ध्यान से पाँच एक्स और क्रोस चाहर एक्स जोडेंगे तो नौण यट का वाइगा और यहांपर मिलेगा नौद गेंगे तो दो आएगा और यह नोग तो आठ एक्स माइनस का 2y बराबर 9x माइनस का 2y और माइनस कटी या माइनस 2y या माइनस 2y कैसी अब देखिएगा यहाँ पर यह स्वाई वेलू को एक तरफ कर लेते हैं तो यहाँ पर 8x है इधर आपका 9x है राइट साइड में जब लिफ्ट साइड में आएगा माइनस का 9x बराबर आपका आएगा माइनस का 10 माइनस 9x में से आफिक गटाएंगे तो माइनस का 10 माइनस से माइनस कैसी या यह का मान आपका आएगा 10 यक्स का मान आपने निकाल लिया दस आपको बताना है आदमी की बरतमान आई तो देखिएगा आदमी की जो बरतमान आई थी वह पांच यक्स था आपको यक्स का मान पता है दस है तो पांच गुड़े यक्स का मान दस करेंगे तो पच्चास यानि कि आदमी की जो बरत्मान आई वा गई हो आपका पच्छास वर्षा आगया इस तरीके से आपका आपसन नमबर भी सही हो जाएगा इस तरीके से प्यारे दोस्तों आज ही क्लास से मैंने आपको आउसत के कोश्चन नमबर 24 से लेकर के कोश्चन नमबर भी सारे प्रसुनों का सालूसर करवा दिया है यदि आपको किसी भी कोश्चन में कोई भी डाउट कोई भी कन्फूजन होगा तो आप उसे कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा प्यारे दोस्तों मैं आपकी प्रते कोश्चन को बिल्कुल डिटेल में आसान दासा में समझाता हूं फिर भी यदि आपको किसी भी कोश्चन में कोई भी डाउट होगा तो आप उसे कमेंट बाक्स में कमेंट करिएगा मैं उसको डाउट सेजन की क्लाफ में साल करवा दूंगा एक बात और प्यारे दोस्तों आपको हमारी वीडियो क्वार्टी कैसी लगती है लाइटिंग की सुभीदा और बढ़ानी चाहिए या अधर कोई प्राबलम यानि की वीडियो क्वार्टी से रेलेटेड आपको कौन सी प्राबलम है आप उसको कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा क्योंकि देखते हैं कि maximum student एक से दो कोशन चोड़ें देखें कि उसके बाद चोड़े देंगे चाहिए दोस्तों मैं आपको पूरे सालोशन कर वाता हूं तो आप व्यवस्तर तयारी के लिए सारे सालोशन जरूर देखा करिए जिससे आपको एक व्यत्तर तयारी हो सके और आप टाप टेन गवर्निंट पालिक करें या या कर सकते में आप का लिए नानों लाइकन कमाना बिल्कुर मत बूलें जिससे हमारे देश्टाइंग वाली वीडियो आपको में पीर है सबसे कोहले धन्याइब